Hello everyone, welcome to CSE Society. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम mapping टेक्निक को देखेंगे। mapping होता है क्या है, mapping जो है जनरली हमारे पास किससे रिलेटेड है, CACHE MEMORY में। होता है क्या है कि जैसे ही सीपीयू कोई भी डेटा को डिमांड करता है CACHE MEMORY से, तो अगर CACHE MEMORY में जो डेटा है वो अगर अवेलेबल होगा तो उसको हम क्या बोलेंगे, CACHE HIT बोलेंगे। अगर वो अवेलेबल नहीं है तो उसको हम क्या बोलेंगे, उस केस में CACHE MISS बोलेंगे। तो mapping में क्या होगा कि हमारे पास जो मेन मेमोरी का जो डेटा है वो किसको आ जाता है, CACHE MEMORY के पास। ऐसा क्यों होता है, क्योंकि सीपीयू का जो एक्सेस टाइम है वो बहुत ही फास्ट है और हमारे पास जो मेन मेमोरी का जो एक्सेस टाइम है वो लो है। अगर सीपीयू डायरेक्टली अगर मेन मेमोरी से किसी भी डेटा को एक्सेस करता है तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, हमारे पास गैप आ जाएगा, क्योंकि सीपीयू का एक्सेस टाइम बहुत ही ज़्यादा है और मेन मेमोरी का एक्सेस टाइम क्या है, कम है। तो इन दोनों के बीच में क्या आ जाएगा, एक टाइमिंग का गैप आ जाएगा। ओवरऑल हमारे पास क्या हो जाएगा, एफिशिएंसी क्या हो जाएगा, घट जाएगा सीपीयू का। इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए हम CACHE MEMORY का यूज करते हैं। तो CACHE MEMORY का यूज इसलिए करते हैं क्योंकि ये फ्रिक्वेंटली वे में कुछ डेटा का जो मेन मेमोरी का जो कुछ डेटा है उसको ये क्या करेगा, अपने खुद में स्टोर करता है और उसको जैसे ही सीपीयू डिमांड करता है इंस्टेंटली एकदम फास्ट वे में उसको क्या करता है, एक्सेस दिलाने का कोशिश करता है कि इसको सीपीयू को। तो हम इस यहाँ पे जो हमारे पास जो मेन मेमोरी का जो डेटा है उसको हम किस वे में हम CACHE MEMORY के अंदर स्टोर करते हैं, ये कौन डिटरमाइन करता है, हमारे पास mapping डिटरमाइन करता है। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि mapping क्या है, हमारे पास मेन मेमोरी का जो डेटा है वो किस वे में हमारे पास CACHE MEMORY के बीच में स्टोर होता है। मेन मेमोरी का जो डेटा है वो मेमोरी के ब्लॉक के फॉर्म में स्टोर होता है और वही डेटा जो हमारे पास CACHE के अंदर आ जाता है तो CACHE के लाइन के फॉर्म में स्टोर होता है। तो इसी चीज़ का जो रिलेशनशिप है उसको कौन डिटरमाइन करता है, हमारे पास mapping डिटरमाइन करता है। हमारे पास जनरली तीन तरीके का mapping होता है, पहला डायरेक्ट, दूसरा एसोसिएटिव mapping, तीसरा सेट एसोसिएटिव mapping, जिसे हम केवे एसोसिएटिव mapping भी बोलते हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम direct mapping को समझेंगे और direct mapping होता क्या है उसको हम देखेंगे। ठीक है, तो इससे पहले हम इन इनके डायग्राम को देखते हैं, उसके बाद हम डेफिनेशन को देखेंगे। तो direct mapping में हमने दोनों यहाँ पे मेमोरी को डिफाइन किया। सबसे पहले हमारे पास CACHE MEMORY को डिफाइन किया, जिसका जो मैक्सिमम साइज कैपेसिटी वो है सिक्सटीन। सिक्सटीन कहने वाला four cross four, four cross four कहने का मतलब क्या है कि नंबर ऑफ लाइन जो है इस CACHE में हमारे पास टोटल कितना हो जा सकता है, मैक्सिमम फोर जा सकते हैं, जो कि क्या हो जाएगा L zero, L one, L two and L three. ठीक है, अगर हम मेन मेमोरी का बात करें हैं यहाँ पे, तो मेन मेमोरी का जो हमने साइज डिफाइन किया वो 128 वर्ड, 128 वर्ड, यहाँ पे वर्ड कहने का मतलब क्या है, बिट। ठीक है, तो 128 वर्ड को हम कैसे लिख सकते हैं, 32 क्रॉस फोर। कहने का मतलब क्या है कि नंबर ऑफ ब्लॉक जो मेन मेमोरी में जो है हमारे पास जो मेमोरी है वो ब्लॉक यहाँ पे जो नंबर ऑफ जो ब्लॉक है वो कितना हो जाएगा टोटल 32, और उनको हमने नेम दिया है बी जीरो से लेके बी थर्टी वन।
ठीक है, बी जीरो से लेके कितना, बी थर्टी वन, तो टोटल नंबर ऑफ ब्लॉक कितना हो गया हमारे पास थर्टी टू। बी जीरो से लेके थर्टी वन, तो टोटल नंबर ऑफ ब्लॉक हमारे पास कितना हो जाएगा, थर्टी टू हो जाएगा। ऐसे भी देख सकते हैं। और हर एक ब्लॉक में हमारे पास जो नंबर ऑफ मैक्सिमम वर्ड जो अवेलेबल हो सकता है वो कितना हो सकता है हमारे पास, number of maximum word four available हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ से हमने एक कैसे मेमोरी को डिफाइन किया जिसका maximum capacity sixteen word, four cross four, करने मतलब फोर लाइन आ जाएगा और फोर नंबर ऑफ ब्लॉक को एक बार में ये क्या कर सकता है, स्टोर कर सकता है। यहाँ पे मेन मेमोरी जिसका नंबर मैक्सिमम वर्ड हमने स्टोरेज ले रखा है वन ट्वेंटी एट वर्ड, जिसको हम लिख सकते हैं thirty two cross four, thirty two block आ जाएगा और हर एक ब्लॉक में नंबर ऑफ मैक्सिमम वर्ड कितने आ सकते हैं, फोर आ सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक जैसे बी जीरो में कौन कौन से वर्ड आ गए, word number zero, word number one, word number two, word three. V B one में अगर हम बात करें तो B four, B five, B six, B seven. ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत इसमें नहीं है। अब हम इसमें होता क्या है कि हम किस वे में इन सभी वर्ड को, इन सब इनके जो ब्लॉक है, मेन मेमोरी का जो ब्लॉक है, इस ब्लॉक को हम कैसे मेमोरी के अंदर कैसे स्टोर करते हैं direct mapping में, उसके लिए हम एक फार्मूला यूज़ करते हैं। और वो फार्मूला हमारे पास है कि कैसे का कौन से लाइन नंबर में ये जो ब्लॉक है वो कौन से लाइन नंबर में जाके स्टोर होगा, वो इस फॉर्मूले पर डिपेंड करता है। वो कैसे करेगा कि कैसे ये डिटरमाइन करता है कि मेन मेमोरी का जो ब्लॉक नंबर है, जैसे बी जीरो है, तो अगर हम zero mod total number of line इस कैसे मेमोरी में जितना भी प्रेजेंट है, जैसे इस वाले एग्जांपल में हमने टोटल नंबर ऑफ लाइन कितना ले रखा है, फोर लाइन ले रखा है, तो जीरो मॉड फोर करेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितना आ गया, जीरो आ गया। इसका मतलब क्या है कि ब्लॉक नंबर जीरो जो है मेन मेमोरी का, वो कैसे लाइन के जीरो नंबर वाले जो लाइन है उसमें जाके स्टोर होगा। तो ब्लॉक नंबर जीरो जो है वो किस में जाके स्टोर होगा हमारे पास, कैसे के लाइन नंबर जीरो में। अगर हम ब्लॉक नंबर वन के लिए करते हैं तो वन मॉड फोर, तो वैल्यू कितना आ गया हमारे पास, वन आ गया। तो ब्लॉक नंबर वन जो है वो किस में जाके स्टोर हो जाएगा हमारे पास, लाइन नंबर वन में। सेम अगर हम सेकेंड नंबर वाले के लिए अगर हम देखें तो टू मॉड फोर, तो ये किस में जाके स्टोर हो जाएगा, जो ब्लॉक नंबर टू है वो किस में जाके स्टोर हो जाएगा हमारे पास, लाइन नंबर टू में। ब्लॉक नंबर थ्री के लिए वो देखें तो थ्री मॉड फोर वैल्यू कितना आ जाएगा, थ्री, तो ये किस में जाके स्टोर हो जाएगा हमारे पास, लाइन नंबर थ्री में। फिर से जो ब्लॉक नंबर फोर होगा वो फिर से किस में जाके स्टोर हो जाएगा हमारे पास, लाइन नंबर जीरो में। तो इस वे में हमारे पास जितना भी जो ब्लॉक है वो किस में आ जाएगा हमारे पास, कैसे मेमोरी में आके क्या हो जाएगा, स्टोर होगा। तो कहने का यहाँ पे डायरेक्ट इसलिए है कि हमारे पास अगर सीपीयू किसी भी ब्लॉक को अगर सर्च करता है तो वो अगर बी जीरो को हम सर्च करें तो बी जीरो जो है वो कैसे के लाइन नंबर जीरो में ही अवेलेबल होगा। ठीक है, अगर वो जो बी जीरो है वो लाइन नंबर वन टू थ्री में अवेलेबल नहीं होगा, वो हमेशा ही हमेशा किस में होगा, लाइन नंबर जीरो में अवेलेबल। इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, डायरेक्ट एसोसिएटिव, direct mapping बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो ब्लॉक है वो डायरेक्टली एसोसिएट है यहाँ पे कैसे के लाइन में, किसके थ्रू, इस फॉर्मूले के थ्रू। कैसे लाइन का नंबर जो भी डिटरमाइन करेगा किसके द्वारा, मेन मेमोरी का जो ब्लॉक नंबर है mod total number of line कितना उस कैसे मेमोरी में रिप्रेजेंट है। ठीक है, यहाँ तक। अब हम देखते हैं कि अगर सीपीयू किसी चीज़ को एक्सेस करना चाह रहा होगा तो कैसे करेगा। तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वर्ड यहाँ पे कितना आ गया, 128 वर्ड। 128 वर्ड को अगर हमें बिट के फॉर्म में अगर हमें रिप्रेजेंट करना है तो हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कितना नंबर ऑफ बिट हमें रिक्वायरमेंट होगा।
जैसे कहने का मतलब क्या है कि अगर हमारे पास चार वर्ड है तो चार वर्ड को अगर हमें रिप्रेजेंट करना है बिट में तो हमें कितने नंबर ऑफ बिट का ज़रूरत होगा, दो बिट का। कैसे, जैसे अगर हमें वर्ड वन को अगर हमें डिटरमाइन करना है तो जीरो जीरो लिख दिए तो हम उससे बोल सकते हैं कि वर्ड नंबर वन हो गया, जीरो वन है तो वर्ड नंबर टू हो गया, वन जीरो है तो वर्ड नंबर थ्री हो गया, वन वन है तो वर्ड नंबर फोर हो गया। तो वन ट्वेंटी एट वर्ड को अगर हमें डिटरमाइन करना है तो टोटल नंबर ऑफ बिट कितना चाहिए हमारे पास, सेवन बिट चाहिए। तो हम बोल सकते हैं कि अगर हम एक इसका फिजिकल एड्रेस हम डिटरमाइन करते हैं कि इसका मेन मेमोरी का जो ब्लॉक है उसका मेन मेमोरी का अगर हम फिजिकल एड्रेस देखते हैं तो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ बिट कितना चाहिए, हमें सेवन बिट चाहिए, ठीक है। और हमारे पास मेन मेमोरी में है क्या, एक तो ब्लॉक नंबर है और दूसरा उस ब्लॉक के अंदर नंबर ऑफ वर्ड कितना अवेलेबल है। तो टोटल बीट हमारे पास कितना हो गया, सेवन बिट का जरूरत है वन ट्वेंटी एट वर्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए, ठीक है। और हर एक और हर एक हमारे पास इस हर ये जो मेन मेमोरी है उसको कितने दो, कितने पार्ट में डिवाइड किए हैं, दो, ब्लॉक नंबर और ब्लॉक ऑफसेट। और हर एक ब्लॉक के अंदर हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वर्ड कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो हर एक वर्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए नंबर ऑफ बिट का कितना जरूरत होगा, टू बिट का। तो सेवन बिट ओवरऑल और टू बिट ये हो गया, इसका मतलब ब्लॉक नंबर कितना हो जाएगा हमारे पास, ब्लॉक नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए कितना बिट का जरूरत होगा, फाइव बिट का। ऐसे भी देख सकते हैं कि हमारे पास total number of block number कितना है, यहाँ पे थर्टी टू है। तो टोटल नंबर ऑफ ब्लॉक थर्टी टू है, तो इसको रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कितना बिट का जरूरत होगा, टू की पावर फाइव करेंगे तो फाइव आ जाएगा। तो हम यहाँ से बोल सकते हैं कि फाइव बिट का जरूरत पड़ेगा। तो हर एक जैसे बी जीरो को अगर हमें देखना है तो zero zero zero, B one है तो जीरो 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 वन हो जाएगा। इस तरीके से टोटल नंबर ऑफ ब्लॉक कितना हो जाएगा, थर्टी टू। तो थर्टी जो लास्ट बिट है उसको रिप्रेजेंट करेंगे कितना हो जाएगा, टू की power five, one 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 आ जाएगा। अब जैसे इसको हम एक एग्जाम्पल से देखते हैं, ठीक है, एक एग्जांपल से देखते हैं। सीपीयू जो है वो चाह रहा है कि हमें इस वाले एड्रेस को एक्सेस करना है या फाइंड आउट करना है कि ये कौन सा वर्ड है और कहाँ पे अवेलेबल है। तो यहाँ पे टोटल बिट कितना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल नंबर बिट हमारे पास कितना है, सेवन वर्ड। तो पहला अगर ये जो मेन मेमोरी से अगर एक्सेस कर रहा हो तो पहला पाँच बिट जो है वो क्या डिटरमाइन करेगा हमारे पास, ब्लॉक नंबर को डिटरमाइन करेगा। क्या डिटरमाइन करेगा, ब्लॉक नंबर को। और लास्ट का दो वर्ड इस ब्लॉक नंबर में कौन सा नंबर वर्ड अवेलेबल है, ठीक है। जैसे अगर हमारे पास जीरो जीरो है, इसका मतलब कौन सा वर्ड अवेलेबल है, जो उस ब्लॉक में जो फर्स्ट जो सबसे लेफ्ट मोस्ट जो भी वर्ड अवेलेबल होगा वो हो जाएगा। जीरो वन उसके आगे वाला, वन जीरो उसके आगे वाला, थर्ड नंबर वन वन उसके आगे वाला। तो zero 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 one कहने का मतलब क्या है कि यह कौन सा ब्लॉक को डिटरमाइन कर रहा है, ब्लॉक नंबर वन को, क्योंकि ब्लॉक नंबर जीरो के लिए zero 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 zero, block number one के लिए कौन सा हो जाएगा, zero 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 one हो जाएगा। और वर्ड नंबर यहाँ पे कितना दे रखा, लास्ट का जो दो डिजिट बीट है वो किसको डिटरमाइन करेगा, वर्ड को। तो वर्ड हमारे पास कितना दे रखा है, हमारे पास वन वन दे रखा है। वन वन कहने का क्या मतलब कि जो लास्ट वर्ड है, ठीक है, सबसे राइट मोस्ट वाला जो वर्ड होगा उस ब्लॉक में, जो सबसे राइट मोस्ट मतलब बी वन में सबसे राइट मोस्ट वर्ड कौन सा हो जाएगा, ब्लॉक वर्ड नंबर एट। इसका मतलब क्या है कि सीपीयू इस एड्रेस से किस वर्ड को एक्सेस करना चाह रहा है, वर्ड नंबर एट को एक्सेस करना चाह रहा है।
सेम अगर हम CACHE MEMORY के लिए देखें तो हमारे पास जो मेन मेमोरी में जो हमारे पास जो भी हमारे पास जो हाँ, ब्लॉक साइज जो फिजिकल एड्रेस जो अवेलेबल था वो कितने बिट का था, सेवन बिट का। उसको दो भाग में डिवाइड किए थे, ब्लॉक नंबर ब्लॉक ऑफसेट। यहाँ पे ब्लॉक ऑफसेट जो है वो तो सेम ही रहेगा। क्यों? क्योंकि जो मेन मेमोरी का जो ब्लॉक है वही स्टोर हो रहा है, किसमें जाके स्टोर हो रहा है, हमारे पास CACHE MEMORY में स्टोर हो रहा है। तो और इस ब्लॉक के अंदर जो वर्ड जो है वो तो सेम ही है। इसका मतलब क्या हो गया कि ब्लॉक ऑफसेट जो है वो तो सेम ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे जाके जैसे ही ये जो ब्लॉक है वो किसमें डिवाइड हो गया, लाइन में डिवाइड हो गया, और नंबर ऑफ यहाँ पे ब्लॉक अवेलेबल है। तो जो ब्लॉक नंबर है वो आगे जाके दो भाग में डिवाइड हो जाएगा, पहला है टैग और दूसरा है लाइन नंबर। लाइन नंबर यहाँ पे क्या देख रहा होगा कि इस CACHE MEMORY के अंदर कितने नंबर ऑफ लाइन अवेलेबल है। तो यहाँ पे कितने नंबर ऑफ लाइन अवेलेबल है total, L zero, L one, L two, L three, total number line four. Four का रिप्रेजेंट कितने बिट से कर सकते हैं हम, टू बिट से कर सकते हैं, zero zero, zero one, one zero and one one, इस तरीके से हम चारों को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। कहने मतलब कि अगर जीरो जीरो आ गया, इसका मतलब लाइन नंबर किसको डिटरमाइन करेगा, जीरो को। अगर जीरो वन आ गया लाइन नंबर वन हो जाएगा, अगर वन जीरो आ गया लाइन नंबर टू हो जाएगा, वन वन आ गया लाइन नंबर थ्री हो जाएगा। तो हम इसको बोल सकते हैं कि लाइन नंबर को डिटरमाइन करने के लिए कितने बिट का जरूरत हो जाएगा, टू बिट का जरूरत हो जाएगा। तो टोटल हमारे पास कितना था, सेवन था। तो ब्लॉक ऑफसेट दो तो परमानेंटली है, लाइन नंबर दो हो गया, तो दो दो चार बच कितना गया, तीन बिट। तो तीन बिट किसको डिटरमाइन करेगा, टैग। यहाँ पे टैग क्या है उसको समझते हैं। जैसे लाइन नंबर जीरो में कौन कौन सा ब्लॉक हमारे पास आ सकता है CACHE MEMORY के अंदर, तो लाइन नंबर जीरो में ब्लॉक जीरो आ सकता है, ब्लॉक फोर आ सकता है, ब्लॉक एट आ सकता है, twelve, sixteen, twenty, twenty four, twenty eight. ठीक है, ये कब हो रहा था, ये हम CACHE MEMORY का जो direct mapping का फॉर्मूला यूज कर रहे थे, तो वहाँ जो हम बोल रहे थे कि जो ब्लॉक नंबर जीरो है वो किस में जाएगा, इसमें जाएगा, तो इस फॉर्मूले के बेसिस पे ये हम कर रखा है। तो लाइन नंबर जीरो में ये सब ब्लॉक आ सकते हैं, तो नंबर ऑफ ब्लॉक इसमें कितना आ सकता है टोटल, one two three four five six seven eight आ सकता है। तो टोटल ब्लॉक कितना हो गया, एट हो गया। तो एट ब्लॉक को रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कितने बिट का जरूरत पड़ेगा, थ्री बिट का। जरूरत, जीरो जीरो हो गया तो ब्लॉक नंबर जीरो। कहने का मतलब ब्लॉक नंबर जीरो कहने का मतलब क्या है कि लाइन जीरो में ब्लॉक नंबर जीरो मतलब ये जो पहला जो बी जीरो जो ब्लॉक है उसको डिटरमाइन कर रहा है। जीरो जीरो वन कहने मतलब ब्लॉक नंबर वन, मतलब कहने का मतलब क्या है, लाइन जीरो में पहला जो बीट आएगा, ठीक है, यहाँ से ये जीरो वाला हो गया और ये वन मतलब ब्लॉक नंबर वन, ये सेकेंड वाला जो आ जाएगा बी फोर यहाँ पे उसको डिटरमाइन करेगा। ठीक है, इसको हम एक एग्जांपल से देखते हैं। तो टैग जो है वो यही है। टैग कहने का मतलब क्या है कि ये हो गया टैग, जो एट जो ब्लॉक आ रहा है ना इसके अंदर, ये हो गया टैग। मतलब अगर हमारे पास जीरो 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 है, इसका मतलब क्या हो गया कि जीरो नंबर ब्लॉक, वो लाइन जीरो का बी जीरो हो सकता है, लाइन वन का बी वन हो सकता है, लाइन टू का बी टू हो सकता है, लाइन थ्री का बी थ्री भी हो सकता है। ठीक है, तो टैग सिर्फ इतना डिटरमाइन कर रहा होगा कि नंबर कौन सा नंबर ऑफ ब्लॉक जो है वो यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं।
जैसे हमारे पास जो यहाँ पे वैल्यू दे रखा है जीरो जीरो वन, टैग का वैल्यू कितना हो गया जीरो जीरो वन। तो जीरो जीरो वन टैग किसके लिए होता है, ब्लॉक नंबर वन। मतलब कहने का क्या है कि यहाँ पे जो सेकेंड नंबर जो ब्लॉक होगा अवेलेबल उसके लिए, और लाइन नंबर यहाँ पे कौन सा है जीरो वन। जीरो वन कहने का मतलब क्या हो गया, लाइन नंबर टू, क्योंकि पहले वाले लाइन नंबर जीरो के लिए जीरो जीरो, दूसरे के लिए जीरो वन, मतलब लाइन इस वाले लाइन में जो सेकेंड नंबर जो ब्लॉक है मतलब बी फाइव, ब्लॉक नंबर फाइव को यहाँ दिखा रहा है, और उसका कौन कौन सा वर्ड हो जाएगा बी जीरो जीरो। तो अगर हम देखें बात करें तो उसको ऐसे भी देख सकते हैं कि पहले अगर हम इसको बाइनरी के फॉर्म में देखें तो यहाँ पे क्या दे रखा है zero zero G one G one zero one one one, इसका मतलब कितना हो गया ये टू की पावर फोर हो गया सिक्सटीन, और ये कितना हो जाएगा हमारे पास टू की पावर टू फोर, तो सिक्सटीन प्लस फोर करेंगे तो ट्वेंटी, इसका मतलब टोटल नंबर ऑफ वर्ड कौन सा हो गया हमारे पास ट्वेंटी हो गया। या ऐसे भी देख सकते हैं कि लाइन नंबर हमारे पास कितना दे रखा है जीरो वन दे रखा है, ठीक है। लाइन नंबर जीरो वन कहने का मतलब क्या कौन सा हो गया एल वन हो गया, और टैग हमारे पास जीरो जीरो वन दे रखा है, इसका मतलब कौन सा हो गया टैग हमारे पास बी वन, मतलब सेकेंड नंबर। तो यहाँ पे कौन दिखा रहा है बी फाइव। तो बी फाइव में अगर हम देखें कौन कौन सा वर्ड अवेलेबल है, बी फाइव में हमारे पास है twenty, twenty one, twenty two and twenty three, ठीक है। तो ये था हमारे पास direct mapping. Direct mapping का अगर हम एडवांटेज का बात करें तो ये सिंपली है, इसमें कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, इसमें हम फास्ट एक्सेस दे सकते हैं, कैसे लाइन का यहाँ पे हम इजीली वे में आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं कि मेन मेमोरी का कौन सा वर्ड किसमें अवेलेबल है। इसका एक वन मोर अगर हम देखें डिसएडवांटेज देखें तो इसका जो डिसएडवांटेज है कि कैसे जो कन्फ्लिक्ट है यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। कैसे कन्फ्लिक्ट कहने का क्या मतलब कि जैसे हम डायरेक्ट यहाँ पे mapping हम कर रहे हैं तो यहाँ पे हमारे पास जो CACHE MEMORY में जो नंबर ऑफ जो ब्लॉक आ रहे थे वो एक बार में मैक्सिमम फोर आ रहा था, तो यहाँ पे हमारे परमानेंटली फिक्स कर दिए हैं उस चीज़ को, इस वजह से हमारे पास क्या आ रहा था कैसे कन्फ्लिक्ट यहाँ पे क्या हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा। तो हम बोल सकते हैं जो direct mapping है वो सफ़र करता है higher occurrence of the cache conflict as compare to other mapping technique. क्यों? क्योंकि जब मल्टीपल ब्लॉक जो है एक ही लाइन में मैप कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या हो जाता है हमारे पास कैसे कन्फ्लिक्ट अराइज हो जाता है, और इसके कारण हमारा जो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो क्या हो जाएगा कम हो जाएगा। That's all, thank you.